नमस्कार आपके साथ मैं हूँ आशिश तिवारी सुपरफास्ट खबरों के बुलेटिन एवन तेज में आपका स्वागत है चलिए शुरू करते हैं सुपरफास्ट अंदाज में खबरों का सिलसिला अमेरिका में अश्वेट व्यक्ति की मौत के बाद हिसक प्रदर्शन वशिंग अटक डी से स्थित वाइट हाउस के बाहर प्रदर्शन कारियों की जमकर नारेबाजी प्रदर्शन कारियों ने कॉन्फेट स्वारक को भी बनाया निशाना वाइट हाउस तक पहुँची अश्वेतों के उग्र प्रदर्शन की आज प्रदर्शन के चलते राष्टपती डोनाल्ड ट्रम्प को ले जाया गया बंकर में हालात पर काबू पाने के बाद बंकर से बाहर आये डोनाल्ड ट्रम्प अमेरिका में हिंसा जनक इस्ति को देखते हुए दो शेहरों में लगाया गया आपात काल नैश्मीले और जार्जिया में आपात इस्ति लागू कर सुरक्षा के लिए चैनाथ किये नैशनल गाड बारे से अधित प्रमुक शेहरों में हालात गंभी जासुसी के आरोप ने पकड़े गए पाकिस्ताने उच्चायोग के दो अफसर भारत ने देश छोड़ने का दिया देश वहीं दोनों आरोपियों को किया परसोना नौन ग्रेटा घोशित वहीं भारत के एक्षन से तिल मिलाया पाकिस्तान इस्लामाबाद इस्तित भारतिय दूतावास के अधिकारी को भेजा समथ भारत के एक्षन पर पाकिस्तान ने जताया विरोध भारत के आरोपों को पाक ने बताया निराधार पाकिस्तान के राष्टे नियंतरन रेखा से गुस्पेट कर रहे तीन आतंग की नोशेरा में धेर एलोसी से सटे तमाम इलाकों में हाई अलट सेना ने पॉरवार्ड इलाकों में शुरू किया सर्च और पेसल 28 माई को मूवेंट की गई थी ट्रेस दुनिया भर में कोरोना का कोहराम जारी कोरोना से 62 लाग से ज़्यादा लोग संक्रमित तो 3,73,000 से ज़्यादा संक्रमितों ने गवाई जार वहीं 28 लाग से ज़्यादा संक्रमित इलाज के बाद त्वस्त भारत में कोरोना संक्रमितों की संख्या 1,90,000 के पार तो अब तक 5,394 संक्रमितों की हुई मौत वहीं 91,000 से ज़्यादा हो चुके हैं रीकवाद कोरोना काल में प्रधानमंत्री मोधी का आहवान 12 करोड लोगों ने आरोग्य सेतू एप किया डाउनलोड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कोरोना के खिलाफ डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ है असली सैनिक इनकी लडाई नहीं दिखने वाले वाइरस से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कोरोना योधाओं के साथ बुरा व्यवहार नहीं करेंगे बरदाश दिल्ली में केजदीवाल का बड़ा एलान कोरोना के चलते एक हफते के लिए दिल्ली बॉर्डर सील कहा अनलोक वन में खुलेगी सारी दुकाने केवल कोरोना कंटेन्मेंट जोन में रहेगी सकती राजस्तान में कोरोना संकर्मन पकड रहा रफ्तार आज 149 नए कोरोना पोजिटिवाइज सामने प्रदेश में संक्रमितों की संक्या हुई 8,980 तो वहीं अब तक 158 संक्रमितों ने तोड़ा तम देश में आज से पट्रियों पर फिर दोड़ी 200 ट्रेने अब तक करीब डेड़ लाक लोगों ने टिकेट कराए बुक वहीं रेलवे का नुमान अकेले जून माह में कम से कम 26 लाक लोग इन ट्रेनों में करेंगे सफर वहीं ट्रेनों को धीरे धीरे ट्रेक पर लाने की कोशीश में जुटा भारतिय रेलवे आज से चल रही ट्रेनों में अब 9 AC कोच भी की शामिल अब तक चलाईगे ट्रेनों में नहीं थी 9 AC की सुविधा आज से देश में नई गाइडलाइन से शेर वाजार में रोनाक आज सुबह 481 अंकों के उच्छाल के साथ खुला भी 80 ट्रेडिंग के दोरान 1249 अंक तक की रही उच्छाल वहीं निफ्टी में भी कारोबार के दोरान लगाई 351 अंकों की उच्छाल भारत के भाव जेन ने ढूड़ी एपल में बड़ी खामी एपल ने दिया 75 लाग का इनाम लोग इन विट एपल ऑथेंटिक केशन सिस्टम में पाई गई खामी इस खामी का फाइदा उठाकर अटेक कर सकते थे यूजर्स का अकाउंट है फोन से चीन के एपल को हटाने वाला एप भारत में हुआ पापुलर दो हफ्ते से कम समय में 10 लाख लोगों ने किया डाउनलोड जैपूर बेस्ट एक स्टार्ट अप ने किया था ये एप लॉच्छ दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष मनोज तिवारी समयत कई भाजपा नेता पुलिस इरासत में लोगडाउन के उलंगन का लगा आरोप राजगाट पर कर रहे थे अर्विंद केजरिवाल के खिलाब प्रदशन तिवारी ने किया लोगडाउन तोडने की बात को सिरे से खारेज देश में सादगी से मनाया गया गंगा दश्मी का पारवे आज के दिन ही स्वर्ख से धर्ती पर हुआ था गंगा का उतरण महज 20 लोगों की मौझूदगी में मनाया उत्सव हरिद्वार बनारा समय पूरे दीश के गंगा घाट रहे सूदे जेश मास के शुकल पक्ष की दश्मी को धर्ती पर आउतरित हुईती देव नदी गंगा उदगम इस्तल गंगोत्री में इसे कहते हैं भागी रथी गंगोत्री से निकली गंगा, कई राज्यों और शैरों से गुजटी हुई पस्चि मंगाल में गंगा सागर पर समुद्र में होती है समाहित केरल में दक्षन पस्ची में मांसून ने दी दस्तक, बारिश के बीच राज्य के तिरुवन अंत्पूरम कॉलम कन्नूर सहित नो जीरों में येलो अलट केरल के ज़्यादातर राकों में हुई भारी बारिश, तापपान में गिरावड़ताच म्यूजिक डाइरेक्टर वाजित खान का हुआ निदन, वर्सोवा के कब्रिस्तान में किये गए सुपूर्दे खाग, बॉलिवर्ड इंडर्स्ट्री में दोड़ी शोक की लहर, कोरोना और किड्नी के समश्या से जूज रहे थे वाजित जैपूर में पूर्वा आईएस अशोक सिंग्वी ने किया सरेंडर, मनी लॉंडरिंग के कोर्ट में किया सरेंडर, खान घूस कांड मामले में, जनवरी 2019 से चल रहे थे फरा चुरू के सुजानगट में दर्दनाखासा, ट्रेलर और कार की भढ़नत में पांस लोगों की मौत, बच्ची का इलाज कराने चिंचडोली जा रहे थे सभी लोग पुलिस कार्मियों का आत्मत्या का सिलसला जारी, जैसल मेर के पोकरण में पुलिस कॉंस्टेबल ने फांसी का फंदा लगा कर की आत्मत्या, कॉंस्टेबल मायराम पावर ग्रिड कंपनी में गार्ड के रूप में था तैना यूपी के मैनपूरी में चार बच्चों की पानी में डूबने से हुई मौत हीट बट्टे के लिए उठाई गई मिट्टी के बाद गड़े में बढा हुआ था पानी बकरी चराने गए चारों बच्चों की ढूबने से हुई मौत अलिगड में दिन दहाडे LIC कर्मचारी से 22,70,000 की लूट गाड ने की फाइरिंग तो बदमाशों ने की गोल इबारी इस हमले में चार लोग हुए घायल अलिगड के समध रोड का मामला मतुरा की यमना नदी में डूबी किशोरी की तलाश जारी गंगा दशेरा पर उपर यमना नदी में नहाने आई थी किशोरी पुलिस प्रशासन और गोता खोर लगे तलाश में सुरीर थाना क्षित्र के ओहावा की बताई जा रही है किशोरी उशा सीकर के फतेपुर में भाज यूमों कारेकरताओं ने लगाया रक्तदान शिवेर स्थानिय यूवाओं ने बढ़ चड़ कर किया रक्तदान भाजपानेता, मदुसुदन भिंडा, प्रदीप चौमाल और सहित कई कारेकरता मुझूद सीकर के दाता कस्वे में कोरोना पोजिटिव मिलने के बाद प्रशासन सतर, एवन टीवी की खबर का नजर आया असर, वाड़ नमर 27 के क्वारिंटाइन सेंटर पर करवाया सेनेटाइजर का छड़ु था पाली के बाली में स्री निधी बीटी ने सफाई करमचारियों का बढ़ाया होसला कहा कोरोना महामारी में सफाई करमचारियों ने दिया एहम योगदान, सम्मान पत्र देकर करमचारियों का किया सम्मान देश बर में वन नेशन वन राशन कार्ड किया लागू 20 राजियों और खेंदर शासित प्रदीशों में किया योजना का शुभारम कोरोना संकट के बीच प्रवासी मजदूरों और गरीब लोगों को मिलेगी राहत देश बर में घरेलू और कमर्शियल सिलेंडर हुए महेंगे नॉन सबसिडी घरेलू सिलेंडर 11 रूपे 50 पैसे हुआ महेंगा वहीं कमर्शियल सिलेंडर 110 रूपे 50 पैसे हुआ महेंगा लोगडाउन के बाद गुलावी नगरी फिर हुई गुलजार, राज्य सरकार की गाइडलाइन के बाद आज खुले परकोटे के बाजार, 71 दिन बाद बाजारों में लोटी रोनक, कंटेन्मेंट जोन में जारी रहेगा कर्फ्यू प्रदेश बर में सरकार की नई गाइडलाइन के बाद अनलोक वन शुरू, सैलानियों के लिए खोले सभी राज्किय संग्रहाले, स्मारग प्रेटन स्थल नेशनल पार्क, प्रेटन स्थलों पर पहले दिन संगीत का रिक्रम का हुआ आयोचत जैपुर के SMS अस्पिताल में नियमित सेवाई शुरू, अन्य मरीजों के लिए उपेड़ी हुई शुरू, कोरोना मरीजों को किया गया, RUHS में शिफ्ट, ऑनलाइन रेजिस्टेशन वाले मरीजों को दीप प्रात्मिक था प्रदेश में भी बिजले बिल माफी की उठी मांग, जोदपूर में बिजले बिल माफी संगर्ष समीती ने कलेक्टर को सौपा जापन, जापन देने वाले सभी यूकों ने चेहरे पर पियंका गांधी का लगाया मास्क, यूआउउ ने कहा बिजले बिल माफी की मांग कर प्रियंका गांधी बनी आम आदमी की नेता कोरोना महामारी के चलते आर्थिक तंगी जारी प्रदेश में बिजली बिल माफ करने की उठी मांग सीकर के अजीतगड में माकपा के नेतृत में थोई बिजली कार्याल अपर दिया धरना चित्तोडगर में केंजरिय नार्कोटिस्ट टीम की बड़ी कारवाई दो अलग-अलग कारवाई में 230 किलो से अधिक अफिम जब अंतराश्टिय बाजार में आखी जारी करोडों रुपे कीम अफिम तसकरी के आरोप में दो लोग गिरफतार अजमेर में ख्वाजा की दरगाह को 21,000 चिराग जला कर किया रोशन कोरोना महामारी के खात्मे की मांगे दुआ वहें चिश्तिया मिशन की ओर से दरगाह में कारिकर्म हुआ आयोजित 12 में कोरोना संक्रमन ने तेजी से पसारे पाऊं जिरे में आज 27 लोगों की रिपोर्ट आई पोजिटिव कोरोना संक्रमेतों के संक्या बढ़कर हुई 42,000 चिकेसा विभाग हुआ सतर सीकर के दाता रामगड में कोरोना का बढ़ता जारा कहर सुमवार को दो और मामले आये सामने शिकेसा विभाग में मचा हडकम प्रभावित इलाकों में लगाया गया कर्प्यू अजमेर के जवारला नहरू उस्पिटिल में संविदा पर लगे नर्सिंग कर्मियों ने किया प्रदर्शन काले पट्टी बांध का जताया विरोध सरकार से की वेतन बढ़ाने की मांग जिला करेक्टर को मुख्यमंतरी के नाम सुमपा क्या पर शिवगन्ज में कोरोना योद्धाओं का किया गया संबान, गोसेवा विद्या मिषन की ओसे, प्रसास्निक अधिकारियों, मीडिया कर्मियों और समाज सेवकों को किया गया संबाने बरतपूर के बयाना में तंबाकु से बने उत्पादों की हो रही कालाबाजारी, मोठी रकम कमाने के चक्कर में दुकंदार धरले से बेच रहे माल पशासन नहीं कर रहा कोई कारवाई बाड मेर के समदड़ी में विदायक हमीर सिंग भाहिल के नेत्रत में सीम और उर्जा मंत्री के नाम सोपे ग्यापन कहा बिजले बिल का पूरा भुगतान करने के बावजूद विभाग ने वसूली का दिया नोटिस किसानों ने की तीन महीने का बिजले बिल माफ करने की माँ बूंदी में तालेडा वाईपास के पास हुई चाकुबाजी का आरोपी किया गिरफतार शनिवार को मोहित सेनी पर किया गया था जानलेवा हमला हमलावर वतन सक्सेना को पुलिस ने किया गिरफतार लाल सोट में उद्ध्योग मंत्री परसादिलाल मीना ने नरेग योजना को लेकर ली बैठक अधिकारियों से लिया फिड़बेक जरुतमन्द लोगों को दिये जाने वाले रोजगार सहित कई मुद्दों पर हुई चर्चा बैठक में विकास अधिकारी तैसिलदार आधी रहे मोजूर एवन तेज में फिलाल के लिए बस इतना ही मुझे दीजिये इजाज़त देश और दुनिया की तमाम ताजातर इन खबरों के लिए आप देखते रहे हैं एवन टीवी तमस्कार झालब कर दो याप में एवन विए बसे भी दोद्दियूैंग